जो इतना गुंडागर्दी ये सब चल रही है मायावती बहन के राज में नहीं चलता था ये सब।
उनके राज में गुंडागर्दी नहीं थी।
नहीं।
जा रहे हैं।
अभी लगभग लगभग तो अगर देखा जाए तो कुछ लोग हैं जैसे धर्म की राजनीति तो हो ही रही है तो कुछ लोग हैं उधर, लेकिन जैसा कि बहन जी अभी सर्व समाज को लेकर आई हैं, ठीक है तो हमें पूरा भरोसा है और इस हमारे गांव के लोग भी, ठीक है, और इधर भी आसपास जब हम लोग बातचीत करते हैं तो लोगों को लगता है कि नहीं, चाहे वो जनरल हो, चाहे एसटी हो, चाहे ओबीसी के लोग हो, ठीक है, हालांकि सब लोग तो नहीं, लेकिन बहुत सारे लोग हैं जो सर्व समाज मायावती जी लेकर चलें, तो वो सभी लोग मायावती जी को वोट इस बार करेंगे।
नमस्कार, आप देख रहे हैं NB NEWS 24x7 नीलम बौद्ध के साथ। लगातार उत्तर प्रदेश के दौरे पर है और आम जनता से जुड़ने का प्रयास कर रहे हैं कि आम जनता इस बार क्या मूड बनाकर बैठे, किस किस सरकार चाहती है। और हम आपको वो विकास भी दिखा रहे हैं जिस विकास की बात योगी जी कर रहे हैं, क्योंकि पिछले पाँच साल से लगातार योगी जी सरकार रही और कितना योगी सरकार में काम हुआ है, हम आपको वो प्रत्यक्ष रूप से धरातल पर जाकर दिखा रहे हैं। हम ये नहीं है कि हवा हवाई बातें कर रहे हैं या मेन मीडिया पर बैठ के न्यूज़ रूम में न्यूज़ें तैयार कर रहे हैं, बल्कि हम गाँव-गाँव जा रहे हैं और गाँव-गाँव जाकर लोगों से ही चर्चा कर रहे हैं कि इस बार उत्तर प्रदेश में कितना विकास हुआ है और किस आधार पर हुआ है और नहीं हुआ तो कैसे नहीं हुआ है। यहाँ पर कुछ लोग हैं, उनसे जानने का प्रयास करेंगे। भाई जी, नाम क्या है?
जी मैम, हमारा नाम मार्गदर्शक है।
ये विधानसभा कौन सी है?
ये विधानसभा तीन सौ बानवे के अंतर्गत आता है, ग्राम झोरी सोनवर्षा और न्याय पंचायत अशोकापुर के अंतर्गत आता है, भदोही जिला।
भदोही जिला है।
जी जी जी
जी, इस बार उत्तर प्रदेश की राजनीति को देखते हुए और खासकर जो आपकी विधानसभा है, कितना विकास हुआ इसमें?
ये मैम विकास तो अभी इस राज्य में तो कुछ दिखा नहीं, ठीक है, बड़ी सारी कोरोना का मार, गरीबी का मार, अभी रोड का हालत आप लोग देख ही सकते हैं, ठीक है, तो बड़ी सारी चीज़ें गड़बड़ हुई और ऐसा कुछ तो अभी पाँच सालों में कुछ विकास दिखा नहीं इधर।
जी, वर्तमान में यहाँ से विधायक कौन है अभी?
वर्तमान में विधायक रंग रविन्द्रनाथ हैं शायद।
कौन सी पार्टी से हैं?
वो भाजपा से हैं।
तो कोई विकास नहीं किया उन्होंने?
नहीं, वो तो कभी इधर दिखे भी नहीं, हम तो बराबर जानते भी नहीं कि कौन है।
जी।
<laughs> जी। ऐसा
हाँ, तो क्षेत्र की जनता नाराज है आपकी?
हाँ, बिल्कुल नाराज़ है, बिल्कुल नाराज़ है। आप ठीक है, जैसे कि देखेंगे कि अभी ठीक है, बस अभी सड़क देख लीजिए, चाहे वो रोज़गार देख लीजिए और चाहे कि आप पढ़ाई लिखाई दे, मतलब किसी भी क्षेत्र में, ठीक है, बस खाली धर्म को लेकर बड़ी सारी चीज़ों को लेकर राजनीति हो रही, लेकिन जो सच में विकास होना चाहिए ज़मीनी स्तर पर, वो कहीं दिखा नहीं अभी तक।
तो क्या लग रहा है, परिवर्तन चाहते हैं या फिर से योगी?
बिल्कुल परिवर्तन, बिल्कुल।
तो जिस तरह से आप बातें बता रहे हैं तो इससे तो ये लग रहा है क्या इस क्षेत्र की जनता जो बीजेपी के विधायक है वर्तमान में उनको नकार रही है इस बार?
हाँ बिल्कुल बिल्कुल।
तो किसको लेकर आएंगे?
हम आएंगे, सभी लोग जानते हैं कि बीएसपी बहुजन समाज पार्टी बहन कुमारी मायावती जी को हम लोग लेकर आएंगे। और वो इसलिए है क्योंकि बहन कुमारी मायावती जी के राज में, ठीक है, जितना बहन बेटियों को सुरक्षा हो गया, चाहे वो रोजगार से संबंधित, यहाँ अगर कि बहन जी ने, ठीक है, जो कक्षा आठ के पास व्यक्ति थे उनको भी नौकरी दिया, सफाई कर्मी में भर्ती किया, ठीक है। तो चाहे वो रोजगार का मुद्दा हो, ठीक है, चाहे पढ़ाई लिखाई का मुद्दा हो, चाहे बहन बेटियों का सुरक्षा संरक्षण हो, ठीक है, चाहे रोड हो, पानी हो, मतलब बहन जी हर चीज़ में आगे हैं, ठीक है। उनके राज में विकास होता है और उनका जो राज है, राजतंत्र है, वो कानूनी तौर पर चलता है।
लेकिन योगी जी भी तो लगातार दावा कर रहे हैं कि हमने पिछले पाँच साल में काफ़ी नौकरियां दी हैं।
नहीं मैम, दावा करने से क्या होता है, दावा करने से कुछ नहीं होता। ज़मीनी स्तर पर आप लोग देख ही रहे होंगे, बहुत जगह आप लोग आ जा रहे हैं और हम भी आ जा रहे हैं, ठीक है। बड़े लोगों, हमारे भी मित्र यार हैं, पढ़े लिखे लोग हैं और हम भी अभी बीए फाइनल करके बैठे हैं और आगे भी पढ़ाई चल रही है। हमारे गाँव में बीटेक फाइनल करके बैठे हैं लोग, अभी हमारे सामने हैं, इनका भी बीएससी चल रहा है, नहीं है रोजगार, ठीक है, कुछ नहीं नहीं।
कोई रोजगार नहीं मिला है। जानना चाहूँगी जिस तरह से आपने अभी बीएसपी के बहुत सारी उपलब्धियां बताई हैं, तो इसी के साथ साथ ये जानना चाहूँगी कि इस गांव में कितने समाज के लोग रहते हैं?
इस गांव में यानी अगर इस ग्राम सभा में देखा जाए तो ओबीसी के लोग भी हैं, जनरल के लोग भी हैं और एससी के लोग भी हैं और कुछ एसटी के लोग भी हैं, ठीक है।
जी, तो वो किस तरफ जा रहे हैं?
अभी लगभग लगभग तो अगर देखा जाए तो कुछ लोग हैं, जैसे धर्म की राजनीति तो हो ही रही है, तो कुछ लोग हैं उधर, लेकिन जैसा कि बहन जी अभी सर्व समाज को लेकर आई हैं, ठीक है, तो हमें पूरा भरोसा है और इस हमारे गांव के लोग भी, ठीक है, और इधर भी आसपास जब हम लोग बातचीत करते हैं तो लोगों को लगता है कि नहीं, चाहे वो जनरल हो, चाहे एसटी हो, चाहे ओबीसी के लोग हो, ठीक है।
जी,
हालांकि सब लोग तो नहीं, लेकिन बहुत सारे लोग हैं जो सर्व समाज मायावती जी लेकर चलें, तो वो सभी लोग मायावती जी को वोट इस बार करेंगे, बीएसपी को वोट करेंगे।
मतलब धर्म के नाम पर वोट नहीं गिर रहा।
नहीं, मुश्किल है कि क्योंकि देखिए मैम, पहले क्या था कि लोग शिक्षित नहीं थे, वो अलग बात है, लेकिन आज सभी लोग शिक्षित हैं। हालांकि नौकरी नहीं मिल पा रहा है, लेकिन शिक्षा का मतलब ये नहीं केवल नौकरी है, ठीक है। लोग पास बुद्धि है, खुद का विवेक है, ज्ञान है, तो लोग समझ रहे हैं कि केवल धर्म से कुछ नहीं होने वाला, ठीक है। ज़मीनी स्तर पर विकास होना चाहिए, हमारा घर अच्छा होना चाहिए, शिक्षा के स्तर में चाहे किसी के स्तर में, तो वो लोग हमें लगता है पूरा विश्वास है कि बीएसपी इस बार आएगी और लोग उन्हीं को चुनेंगे।
जी, वोट बीएसपी को दे रहे हो फिर।
जी बिल्कुल बिल्कुल।
तो भाई जी, जिस तरह से अभी आपने नाराजगी की बात की, तो ये आपकी नाराजगी है पर्टिकुलर पूरे समाज की या पूरे गांव की नाराजगी है?
नहीं नहीं मैम, ऐसा नहीं कि केवल मैं ही नाराज़ हूँ, और नाराज़ होने का कारण भी हमें लगता है कि ये पूरा ग्राम सभा, जहाँ तक मुझे जानकारी है और मैं घूम भी रहा हूँ, पढ़ता लिखता भी हूँ, तो मुझे जहाँ तक पता है कि सभी लोग नाराज़ हैं, चाहे वो जनरल के लोग हों, चाहे ओबीसी के लोग हों, चाहे एससी हो, चाहे एसटी हो, ठीक है, क्योंकि सभी लोग समझ रहे हैं कि विकास भाई नहीं हुआ तो लोग नाराज़ होंगे, जाहिर सी बात है।
जी, यहाँ पर और भी लोग हैं, उनसे भी जुड़ने का प्रयास करेंगे और जानेंगे। आपका नाम क्या है?
मेरा नाम है आकाश राव।
आ, क्या करते हैं?
पढ़ाई करता हूँ मैं इस समय बारह में हूँ।
बारहवीं। तो वोटर हो?
नहीं मैम अभी तो वोटर मैं नहीं हूँ।
आ, वोटर नहीं हो, लेकिन फिर भी जानना चाहूँगी, आप उत्तर प्रदेश के हैं और युवा हैं, तो किस तरह की सरकार चाहते हैं अपने लिए?
हम ये चाहते हैं कि ऐसा हो हो जो कि मतलब सब सबको एक समान देखे मतलब सब एक बराबर हो और सबका मतलब कि रास्ता जो है सब कुछ एकदम बढ़िया सा हो।
तो क्या लगता है कौन सी सरकार में ऐसी चीज़ें होती हैं?
हमें तो लगता है बहन कुमारी मायावती जो है कि बहुत अच्छा कार्य की हैं और आगे चल के करेंगे भी। हमें तो उन्हीं उन्हीं से उम्मीद है।
जी, आपका नाम क्या है?
साहिल कुमार भारती।
आ, वोटर हो?
हाँ।
आ, तो इस बार अपने वोट का जो इस्तेमाल करोगे, किसके लिए करोगे और क्यों करोगे?
ये जो है ना हम लोग को बहुजन समाज के लिए करे हैं वोट।
बहुजन समाज पार्टी को। तो देखिए जिस तरह से बताया कि फर्स्ट टाइम वोटर हैं और अभी ज़्यादा सोच नहीं रखते, लेकिन फिर भी कहा है कि बसपा को वोट करूंगा। आपका नाम क्या है?
मेरा नाम अरुण कुमार है।
आ, क्या करते हैं अरुण जी?
मैं मैम पढ़ाई करता हूँ, साथ में काम भी करता हूँ।
आ, क्या काम कर रहे हैं?
जी मैम, मैं एसी टेक्नीशियन हूँ, प्राइवेट जॉब।
आ, तो अभी उत्तर प्रदेश और खासकर आपकी विधानसभा की हम बात करेंगे, आपकी विधानसभा में किस तरह का विकास हुआ पिछले पाँच साल में?
मैम विकास तो कोई दिख ही नहीं रहा है। यहाँ से अभी आपके सामने भी दिख रहा होगा, कैमरा उधर करके आप देख लीजिए, वहाँ पे देख रहे हैं सर, ये अभी चुनाव का माहौल है तब जाके ये गिट्टी पड़ा है, वरना इससे भी बदतर नल का पानी सब ऐसा गटर सब फूटा हुआ है, कोई भी विकास यहाँ पे नहीं हुआ है। यहाँ पे क्या पूरे इस विधानसभा में कोई विकास कहीं दिख नहीं रहा है मैम।
तो नाराजगी है वर्तमान सरकार से?
तो जी जी मैम, बहुत ज़्यादा नाराज़गी है और यही नहीं कि सिर्फ दलित समाज के लोग नाराज़ हैं, ब्राह्मण समाज के लोग भी नाराज़ हैं, बहुत से लोग नाराज़ हैं भाजपा से और हम लोग बीएसपी को चुनेंगे।
लेकिन जिस तरह से हम देख रहे हैं उत्तर प्रदेश में जो अन्य लोग हैं, जिस तरह से आप जैसे युवा है वो जय श्री राम के नारे लगा रहे हैं और हिंदुत्व की बात कर रहे हैं और हिंदुत्व के आधार पर वोट देने की बात करें, तो इस पर क्या सोचते हैं आप?
मैम दरअसल यूपी का चुनाव ही एक जाति मुद्दा बन गया है वो, तो फिर अब लोग शिक्षित हो गए हैं तो उनको अपने समझदारी अपना वोट सही जगह देना चाहिए, ऐसा बात नहीं है। तो हम हमारे में मैम तो बीएसपी मतलब सब लोग।
बीएसपी को दे रहे हैं। यहाँ पर बहुत सारी माताएं बहनें हैं, उनसे जानने का प्रयास करेंगे कि आखिर वो क्या सोच बनाकर बैठी हैं इस बार के चुनाव के लिए। आपका नाम क्या है?
मीरा देवी।
आ, मीरा देवी जी, जानना चाहूँगी इस बार वोट किसको दे रहे हैं?
मायावती की।
मायावती। मायावती क्यों?
हाँ।
अखिलेश योगी से नाराजगी है क्या?
हाँ, सबसे नाराज़ है हम लोग।
क्यों, उनसे कैसी नाराजगी?
उतने महँगाई से कुल सब कुल कर दिए हैं तो महँगाई में तो ये सब सबके काम धंधा कुल छूट गया है, यही से सब नाराज़ है।
मतलब कोई विकास नहीं हुआ आपके गांव में?
हाँ हाँ, कुछ नहीं, कुछ का नौकरी सोकरी कुछ नहीं लगता है और माने खान पियन के लिए सबके दिक्कत है यही लोग से।
मतलब परेशान हो, लेकिन योगी जी तो राशन वगैरह बांट रहे हैं।
हाँ हाँ। हाँ, दे रहा है, बाकी वही तो था करत हैं।
गुजारा नहीं होता। जी, तो देखिए गुजारा नहीं होता है, भले ही राशन बट रहा है। आपका नाम क्या है?
मीना देवी।
आ, मीना देवी जी, किसको वोट कर रहे हैं इस बार?
जेके आप कहिए।
नहीं, आप बताइए ना, वोट आपका है।
आप जेके कहिए वही के देवल जाई।
हाथी को क्यों? हाथी ही क्यों?
क्योंकि हाथी हम लोग का थोड़ा करते हैं रक्षा से संविधान को उन सबने बनाया है संविधान को।
जी, हाथी वाले करते हैं आपके लिए।
हाँ।
देखिए गांव की महिला है और कम से कम अपने लिए तो जानती हैं कि हाथी वाले हमारे लिए करते हैं। आपका नाम क्या है?
मालती देवी।
आ, मालती जी, जानना चाहेंगे कि आप किसको वोट कर रहे हैं इस बार?
हाथी पे देंगे।
हाथी पे? आप भी हाथी को दोगे?
हाँ हाथी को देंगे।
हाथी में ऐसी क्या बात है कि पूरा गांव हाथी हाथी कह रहा है?
अरे इतना महँगा तेल किया है और अरे वही है सरकार ने मोदी ने इतना महंग तेल किया है हम लोग कैसे खाएँगे कमाएँगे कोई कमाता नहीं है।
किसने?
बच्चे लोग है बैठा है सब लोग।
महंगाई हो गई है, लेकिन योगी जी तो कह रहे हैं बहुत कुछ सस्ता हो गया है और हम राशन भी बांट रहे हैं।
हाँ। बहुत सस्ता है कुछ भी सस्ता नहीं है।
मतलब झूठ बोल रहे हैं योगी जी दब के।
हाँ <laughs> झूठ बोल रहे हैं।
तो वोट किसको?
हाथी पे देंगे।
हाथी को देंगे। तो देखिए जिस तरह से महिलाएं कह रहे हैं कि बेरोजगारी महंगाई बहुत है, इसलिए हम वोट हाथी को देंगे। आपका नाम क्या है?
किसनाती देवी।
आ, माता जी इस बार किसको वोट दे रहे हैं?
हाथिये के दिया है और के दिया है।
मतलब आप भी हाथी को दे रहे हैं?
हाँ सब हाथिये के दे सब हाथी पर दे।
मतलब पूरा गांव हाथी वाला है,
हाँ पूरा सब जनता जितना है तितना सब हाथी पर।
ब्राह्मण भी, यादव?
सब सब सब।
मैं जानना चाह रही हूँ जिस तरह से अभी हमने लोगों से बात की है, लोग कह रहे हैं कि योगी ने कोई काम नहीं किया है, पूरा गांव नाराज है उनसे,
हाँ तो नाराज़ तो सब बटलै बा।
सब नाराज है, आ, कोई वोट नहीं दे रहा।
हाँ सब नाराज़ हो। नहीं।
चलिए देखिए माता जी ने अपनी राय रखी है। आपका नाम क्या है?
ज्ञान देवी।
ज्ञान देवी जी, जिस तरह से हम लोगों से बात कर रहे हैं तो आपका मत क्या है, आप किसको वोट कर रहे हैं?
हाथी पर वोट हम सब देंगे।
आप भी हाथी पर,
हाँ हाथी जिंदाबाद है मैम जी। हाँ हाँ हाथी जिंदाबाद।
मतलब हाथी जिंदाबाद है, योगी जी जिंदाबाद नहीं है?
योगी जी जिंदाबाद जिसके लिए होगी उसके लिए हमारे लिए नहीं है।
क्यों, आपके लिए कोई काम नहीं किया योगी जी ने?
कुछ नहीं किया। ये चाउर और गेहूँ दे रहे हैं उससे हम सब वैसे खाएँगे। रास अथवा ये तेल है और सब्ज़ी है सब्ज़ी है इतना महँगा किए हैं हम सबके घर में कमाई नहीं है। किधर से लाएँगे? सब सूखे खाएँगे हम सब।
लेकिन योगी जी तो कह रहे हैं हमने बहुत विकास किया है,
योगी तो बहुत कुछ बोल रहे हैं। योगी तो योगी से बोलने से क्या होगा?
मतलब कोई विकास नहीं है।
हम लोग पा नहीं रहे हैं कुछ विकास नहीं हो रहा है। अब कोई मर तो जाएगा नहीं कैसा भी कैसा तो जिएगा ज़रूर। चलो।
तो इस बार सरकार बदलेंगे या फिर से योगी?
सर नहीं सरकार बदलना चाहिए।
किसकी सरकार चाहते हैं?
बी एस पी के।
बीएसपी की। तो क्या लगता है बीएसपी आएगी तो आपके गांव का विकास होगा?
हाँ। विकास तो होगा। जो इतना गुंडागर्दी ये सब चल रही है मायावती बहन के राज में नहीं चलता था ये सब।
उनके राज में गुंडागर्दी नहीं थी और योगी सरकार में?
नहीं। योगी में तो बहुत गलत हो काम हो जा रहा है सब। रोड पे ऐसे हो रहा है लड़कियों के साथ ऐसा छेड़खानी हो रहा है ये सब।
जी, बहन जी की सरकार में नहीं होता था ये।
नहीं। बहन जी के सरकार में नहीं होता था ये सब।
जी, तो देखिए जिस तरह से यहाँ पर हमने गांव के लोगों से बात की और जिस तरह से अपने विचार उन्होंने बड़े स्वतंत्र तरीके से रखे हैं कि जिस तरह से पाँच साल से लगातार योगी की सरकार है, लेकिन योगी की सरकार ने जो काम किया वो धरातल पर बिल्कुल दिखाई नहीं देते। कागज़ पर तो दिखाई दे जाएंगे आपको, लेकिन धरातल पर बिल्कुल नहीं दिखाई देंगे। हमने युवाओं से बात की है जो पढ़े लिखे हैं, समझदार हैं और कहीं ना कहीं अपने भविष्य के लिए नौकरी तलाश रहे हैं, लेकिन पाँच साल में कोई नौकरी के आंकड़े इनके हाथ में नहीं है। गाँव में कोई नौकरी नहीं लगा है। जिस तरह से महिलाओं ने बताया कि घर की जो आजीविका है वो बहुत मुश्किल हो गई है, तेल महंगा है, सब्जियां महंगी है, हर तरह से हर चीज़ पर महंगाई है। तो कहीं ना कहीं उत्तर प्रदेश और ख़ासकर भदोही विधानसभा के लोग एक उम्मीद लगा रहे हैं कि अगर इस बार यहाँ से बहन जी जीतती है तो इनका बहुत बड़े स्तर पर विकास होगा और एक उम्मीद है कि 2022 में बहन कुमारी मायावती मुख्यमंत्री बने ताकि सभी समस्याओं से इन्हें निजात मिल सके।